इस पदलते हुई दुनिया में शिक्षाक और कोशल भी कासित करने के मुल्य पर जोर दिया जाना चाहिए। लागू करने के लिए तयार है। मुख्य मंतरी ने कहा है उदेशी एक ऐसा नुबव पर दान करने का है जहां सीखने से अर्निंग मिलती है जो लोगों को नौकरी के शेतर में जीत के लिए प्रेवित करता है। एक एंसर एक्सपिरियंस होगा जहां सीखने और रोजगार के लिए कुछ चुने गए टाप अबिल्टिस को सरगोत्तम रूप से हाइलेट किया जाएगा। जो प्रफेशनल और पर्सनल ग्रोथ दोनों के लिए वहतर साबित होगा। गर्मेंट, 12, ITI, Final Year पूरा करने वने सबी युवाओं से अपील कर रही है। इस सरकारी कार्यक्रम में भाग ले जो कम से कम एक लाख इच्छुप व्यक्तियों को फोन प्रशिक्षन प्रदान करेगा। ये पहलन सभी के लिए समान अवसरों का मार्ध कोल रहे हैं। टोटल 703 विभिन रोजगार शेत्रों के चयन के साथ संकार एक लाख इउवापो सशक्त बनाने का इरादा रखती है। दशिक्षन के लिए इंजिनिरिंग, हैल्थ, फाइनान्स, होस्पिटालिटी, ट्रेवल जैसे फील्टी एक विस्तित शिंखला पर विचार किया जाएगा। एक रमांचप यात्रा की आशा करें, क्योंगी संस्का गत पंजी करन साथ जून को खुलेंगे और उत्साही तिवाप 15 जून से पंजी करन रा सकते हैं। एक अगस्स से रोजगार शुरू होने पर अपनी पूरीक शमता का उप्योग करने के लिए तयान हो जाएए। शॉर्ट लिस्टेड लोगों के लिए स्टिपेंड का प्रस्ताव इस स्कीन के सबसे अकर्शक गतकों में से एक है। इस योजना का सही संचालन की गरंटी के लिए एक स्मिती गटित की जा रही है। ये कमेटी प्रमुक सरकारी, मंत्रालियों, शैक्षिक संगटनों, विजनस से जूरी प्रमुक व्यक्तियों और प्रिशिक्षम मिशेशग्यों के सदस्यों से बना है। उनका experience और skills उन्हें इस तरह से योजना बनाने और प्रशासित करने की अनुमती देता है। जो छात्रों के लिए इसके प्रभाव और लाभों को अधिक्तम करता है। एक नए चींज की और बढ़ते हुए, ये स्कीम स्टूरेंस को knowledge gain करने, grow करने और earn करने की एक बहुत बढ़िया opportunity प्रदान करती है। ये योजना प्रशिक्षवों को आतम निर्दर मनाने और कोशविकास नोकरी देने, कोची और स्कॉलर्शिप्स की प्रभाशक्त से माध्यम से, आश्रा चनग विश्य के लिए मार्ग निर्थारित करने का प्रियास करती है। ये एक ऐसी संस्कृति को बढ़ावा देता है, जिसमें सीखना और कारियर सरस्तित्व में रंते हैं, जिससे आश्रा चनग को विश्य और एक समर्पन राश्टर बनता है। इस तरह की प्रियास करने का ना केवल लोगों को मदद मिलती है, बलकि एक अधिक लाइक सुसाइटी में भी योगदान मिलता है।